पॉल जिसे चाहे बुला ले bloodline is hunting me I am hunting the bloodline bloodline मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती, लेकिन मैं अब बहुत कुछ बिगाड़ूँगा ब्लड लाइन का, नहीं छोड़ूँगा मैं रॉक रोमन किसी को भी।
दोस्त
दोस्तों, आज मंडे नाइट रॉ में हमें कोडी रोड्स का खतरनाक रूप देखने को मिला तो क्या कुछ हुआ मंडे नाइट रॉ में उसी के बारे में करेंगे बात। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया, वीडियो के अंत तक बने रहे।
तो
दोस्तों, आज के मंडे नाइट रॉ के मेन इवेंट में the American Nightmare Cody Rhodes versus Grayson Waller का मैच देखने को मिला। मैच की स्टार्टिंग हमें ग्रेसन वॉलर करते हुए दिखते हैं और वह कोडी रोड्स पर दबदबा बनाया। इस मैच के दौरान ऑस्टिन थ्योरी रिंग साइड पर प्रेजेंट थे। थोड़ी देर बाद कोडी रोड्स ने मैच में वापसी की और ग्रेसन वॉलर को रिंग के बाहर किया।
थे।
ब्रेक के बाद ग्रेसन वॉलर ने एक बार फिर अमेरिकन नाइटमेयर पर दबदबा बना लिया। जल्दी कोडी रोड्स ने ग्रेसन वॉलर को स्लैम दिया और रॉब से उन्हें अपना मूव देकर पिनफॉल के ज़रिए जीत हासिल करने की नाकाम कोशिश की।
और
इसके बाद कोडी रोड्स ने मैच में दखल देने के लिए ऑस्टिन थ्योरी पर डाइव लगा दी। अंत में कोडी रोड्स ने ग्रेसन वॉलर को कोडी कटर देने के बाद कोडी रोड्स देकर पिनफॉल के ज़रिए जीत हासिल की।
अब
मैच जीतने के बाद जब कोडी रोड्स अपनी विक्ट्री को सेलिब्रेट कर रहे थे, तभी दोस्तों यहाँ पॉल हेमन की एंट्री होती है एंड पॉल हेमन कहते हैं कि ladies and gentleman my name is Paul Heyman और मैं तभी पॉल हेमन को रोकते हुए कोडी रोड्स कहते हैं कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि तेरा नाम क्या है, अगर ब्लड लाइन यहाँ पर है तो आ जाए। इसके बाद पॉल हेमन कहते हैं कि सब लोग शांत हो जाए, ब्लड लाइन का सिर्फ़ एक ही मेंबर यहाँ पर है और वह हूँ मैं।
जेंट
जेंटलमैन, ये मेरे दोस्त है, suspended NYC cops New York police department से या ऑफ़ ड्यूटी ऑफिसर है या सस्पेंड हुए हैं, पर कोई बात नहीं, वह कहानी अलग है। मैं यहाँ पर आया हूँ कैलिफ़ोर्निया में तुम्हें यह बताने के लिए कि कोई भी माफ़ी नहीं मांग रहा है तुमसे। मैं समझता हूँ कि कितना इंसल्टिंग होता होगा जब सीधे कोई आपके कान के नीचे बजा दे, मैं समझ सकता हूँ, पर तुम्हें द रॉक का नाम अपने मुँह से बाहर रखना होगा क्योंकि मेरे ट्रैवल चीफ ने मुझे बताया है कि तुम्हें बताऊँगा कि तुम दूर चले जाओ।
मैं का
देखो यहाँ पर बस आके मुझे द रॉक से एक मैच चाहिए और बस ऐसे ही हो जाएगा, ऐसे ही होगा जब द रॉक आता है और रॉक कहे कि मुझे रोमन रैंक से लड़ना है।
वा पर
नहीं, तुमने हम सब के लिए वो खराब कर दिया और हम दोनों इस रिंग के अंदर रो रहे थे। मैं माफ़ करता हूँ तुम्हें, पर रॉक तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेगा और तुम मेन इवेंट हो रेसलमेनिया के रोमन रैंक्स के against undisputed W W universal title के लिए।
रे
रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट करता हूँ कोडी, मैं भीख मांगता हूँ, प्लीज़ इस चैलेंज को विड्रॉ कर लो, द रॉक की चुनौती को वापस ले लो और एल्स नहीं तो।
इस
इसके बाद अब कोडी रोड्स कहते हैं और एल्स वार्ड, वरना क्या मिस्टर हेमन, तुम्हें पता है क्यों नहीं मैं अभी तक बात कर रहा हूँ तुम्हारे नए लड़के द रॉक के बारे में।
ये
सारे लोग फ़ैन है द रॉक के। रॉक ने शायद यहाँ पे बहुत सारे टिकट बेचे होंगे अपने नाम से, लेकिन मैंने भी कच्ची गोलियाँ नहीं खेली है। तो आजा पॉल, कितना दम है तुझमें।
है।
जल्द ही पॉल हेमन और सिक्योरिटी गार्ड एप्रन पर आ गए, लेकिन कोडी रोड्स ने उन्हें रिंग में आने की इजाज़त नहीं दी।
इस
इसके बावजूद वो लोग रिंग में आ गए और कोडी रोड्स ने गार्ड्स पर अटैक करते हुए उनकी हालत खराब कर दी। इसके बाद पॉल हेमन ने रोमन रेंस और द रॉक को कॉल लगाया। अमेरिकन नाइटमेयर ने इसका जवाब देते हुए कहा कि ब्लड लाइन उनका शिकार नहीं कर रही है, बल्कि वह ब्लड लाइन का शिकार कर रहे हैं।
आ
इसके बाद उन्होंने एक बार फिर सिक्योरिटी गार्ड पर अटैक किया और उन्हें रिंग के बाहर कर दिया।
इसके और
दोस्तों साथ ही साथ नेक्स्ट वीक के फ्राइडे नाइट smackdown में द रॉक का रिटर्न कंफर्म कर दिया है डब्ल्यू डब्ल्यू ने।
तो।
दोस्तों अब इस स्टोरी में और भी तगड़ा मोड़ लेते जा रहा है, तो आप इसके लिए कितना ज्यादा एक्साइटेड है आप हमें एक प्यारा सा comment करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।